नमस्ते शिक्षार्थियों, मैं Nitya Rao, University of East Anglia के स्कूल ऑफ इंटरनेशनल डेवलपमेंट से। हमने ब्लॉक ए में रचनात्मक संचार, प्रसार शिक्षा और Satat Vikas में इनके योगदान पर बात की। अब ब्लॉक दो में हम Satat Vikas के विभिन्न आयामों पर बात करेंगे। खासकर हम जीरो हंगर या भूखमरी की समस्या को पूर्णतया समाप्त करने की ज़रूरत को समझेंगे, जो कि Satat Vikas का दूसरा लक्ष्य है। मैं एक उदाहरण की मदद से समझाने की कोशिश करूँगी कि हम Satat Vikas के मुद्दों पर कैसे काम कर सकते हैं। इस सत्र के उद्देश्य हैं ये देखना कि हम Satat Vikas से क्या समझते हैं। Satat Vikas के नज़रिए से हम भुखमरी को कम करने के लिए ज़रूरी खाद्य प्रणालियों से क्या समझते हैं। तो उदाहरण के लिए एक स्थायी खाद्य प्रणाली कैसी होती है? मैं कहूँगी कि ये खाद्य सुरक्षा के हमारे बुनियादी मानवाधिकार की बात है। ये हम सभी के जीने के लिए ज़रूरी एक बुनियादी मानवाधिकार है और इसलिए ये Satat Vikas के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप में से कुछ लोग ये जानते होंगे कि 2015 में संयुक्त राष्ट्र की बैठक में सभी देशों ने मिलकर Satat Vikas एजेंडा के हिस्से के रूप में 17 लक्ष्यों को अपनाया था। ये वास्तव में पृथ्वी ग्रह और उसके निवासियों के लिए वर्तमान और भविष्य में शांति और समृद्धि की योजना थी। तो वर्तमान और भविष्य के लिहाज से इसके सबसे महत्वपूर्ण बिंदु कौन से हैं? सबसे महत्वपूर्ण है पर्यावरण, परिस्थितिकी की सुरक्षा, उसके बाद सामाजिक समानता और तीसरा बहुत ही ज़रूरी लक्ष्य है आर्थिक सुरक्षा या आजीविका की सुरक्षा। ये लक्ष्य गरीबी और सभी तरह के अभाव को दूर करने के लिए है। इसके अलावा इनके जरिए ऐसी रणनीतियाँ बनाई जानी हैं जो स्वास्थ्य में सुधार, बेहतर शिक्षा, असमानता में कमी और आर्थिक विकास के लिए ज़रूरी हैं। साथ ही संसाधनों का संरक्षण भी इसमें शामिल है, जैसे कि जल संसाधन, समुद्र, महासागर। साथ ही जलवायु परिवर्तन की समस्याओं पर काम करना भी इसका एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। जैसा कि मैंने कहा, मैं Satat Vikas के दूसरे लक्ष्य यानी जीरो हंगर के बारे में बात करूँगी। इस दूसरे लक्ष्य के तहत साल 2030 तक वैश्विक स्तर पर चौरासी करोड़ से अधिक लोगों की भूख को समाप्त करने का प्रयास किया जा रहा है।
इन लोगों को पूरे वर्ष सुरक्षित, पर्याप्त और पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने का प्रयास किया जा रहा है। इसके अलावा विशेष रूप से छोटी जोत के किसानों की कृषि उत्पादकता को दोगुना करने का प्रयास किया जा रहा है। इन छोटी जोत के किसानों में मुख्य रूप से महिलाएँ, मूल निवासी और इसी तरह के लोग शामिल होते हैं। भविष्य के दृष्टिकोण से, जैसा कि मैंने कहा, पर्यावरण Satat Vikas के एजेंडा का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। खेती को अक्सर दोहन करने वाली गतिविधि माना जाता है। इसे भूजल संसाधनों के जरूरत से ज्यादा उपयोग, मिट्टी की गुणवत्ता को कम करने और जैव विविधता में कमी के लिए जिम्मेदार माना जाता है। इसलिए जब हम खेती के बेहतर तरीकों को बढ़ावा देने की बात करते हैं तो हमें ये भी सुनिश्चित करना होगा कि हम प्रकृति और अपने ग्रह को नुकसान नहीं पहुँचा रहे। इस लक्ष्य में और भी चीजें शामिल हैं, जैसे कि ग्रामीण बुनियादी ढांचा, जिसमें बाजार भी शामिल है। हमने कोविड 19 महामारी के समय देखा कि लॉकडाउन की वजह से जब परिवहन बंद हो गया तो लोग अपनी फसलों को बाजार तक नहीं पहुँचा पाए। ऐसे में कई किसानों के मेहनत से उगाए फल और सब्जियाँ बर्बाद हो गईं। मेरे कहने का अर्थ है कि इस लक्ष्य का मुख्य उद्देश्य सभी लोगों के लिए खाद्य और पोषण सुरक्षा सुनिश्चित करना है। खाद्य और कृषि संगठन एफएओ ने खाद्य सुरक्षा की एक परिभाषा दी है और मैं इस परिभाषा के बारे में थोड़ी और बात करूँगी। सभी लोगों के लिए हर समय पर्याप्त, सुरक्षित और पौष्टिक भोजन की भौतिक, सामाजिक और आर्थिक उपलब्धता होनी चाहिए। इसके अलावा सभी के लिए सक्रिय और स्वस्थ जीवन के लिए जरूरी भोजन संबंधी जरूरतें और प्राथमिकताएँ पूरी होनी चाहिए। लेकिन यहाँ सबसे जरूरी क्या है? ये परिभाषा भोजन के मूल अधिकार के बारे में बात करती है। इसे 1948 की संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार घोषणाओं सहित विभिन्न घोषणाओं के रूप में अपनाया गया है। ये परिभाषा उन्नीस सौ छियानवे के विश्व खाद्य शिखर सम्मेलन में विश्व खाद्य सुरक्षा पर की गई उनकी अपनी घोषणा से निकली है। ये एक बुनियादी मानव अधिकार है, फिर भी ये अधिकार सभी को समान रूप से हासिल नहीं है और हमें इस अधिकार को सभी तक पहुँचाने के लिए अभी भी बहुत काम करने की जरूरत है। परंपरागत रूप से, जैसा कि मैंने बताया, विश्व खाद्य सम्मेलन में एफएओ की परिभाषा के रूप में इस परिभाषा को अपनाया गया था और इस परिभाषा के चार मुख्य बिंदुओं को महत्वपूर्ण माना गया। पहला और सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है भोजन की उपलब्धता। इसका मतलब है कि हर हाल में भोजन उपलब्ध होना चाहिए। अगले एक व्याख्यान में भारत के उस मामले में भी बात करेंगे जब भारत स्वतंत्र हुआ था। उस समय ये देखा गया कि भूख और गरीबी बहुत बड़ी समस्याएँ हैं। इसे बास्केट केस के रूप में देखा गया।
उस वक्त हम खाद्य सहायता पर निर्भर थे। फिर सरकार ने वैज्ञानिकों और किसानों के साथ मिलकर काम किया और 60 के दशक के अंतिम सालों में देश ने हरित क्रांति देखी। इन मिले जुले प्रयासों की वजह से भारत अपने भोजन के उत्पादन के मामले में खाद्य सुरक्षित बन गया। इस तरह भारत में पर्याप्त मात्रा में भोजन उपलब्ध हो गया। ये महत्वपूर्ण बात थी। दूसरा बिंदु सुलभता के संदर्भ में है, भौतिक, सामाजिक और आर्थिक स्तर पर सुलभता। भौतिक सुलभता से मतलब है कि अगर आप दूर दराज के किसी गाँव में हैं तो आपके आसपास दुकानें नहीं होती हैं। संकट के समय आपके पास परिवहन नहीं होता है। कई बार आपके पास ज़रूरत के समय कोई संसाधन नहीं होता। लगभग एक दशक पहले हम कालाहांडी, कोरापुट आदि में होने वाली मौतों के बारे में सुनते थे। मुख्य इलाकों से दूर होने के कारण वहाँ भुखमरी की समस्या थी। खाद्य आपूर्ति भी उन तक नहीं पहुँच पाती थी। सामाजिक स्तर पर सुलभता की बात करें तो ये आपकी विशेष सामाजिक पहचान से संबंधित है। आप एक निचली जाति के व्यक्ति हो सकते हैं या आप एक विधवा महिला हो सकते हैं जिसे कुछ जगहों पर जाने नहीं दिया जाता और आर्थिक सुलभता का तात्पर्य पैसे से है। इसमें महत्वपूर्ण है कि क्या मेरे पास बाजार से खाने का सामान खरीदने के लिए पैसा है। तीसरा बिंदु उपयोग के बारे में है। इसका मतलब ये है कि हम जो कुछ खाते हैं उसे हमारा शरीर कितना इस्तेमाल कर पाता है। खाने को पचाने के लिए पानी और अन्य चीजें जरूरी होती हैं। आगे मैं इन चीजों के बारे में विस्तार से बात करूँगी। चौथा बिंदु है स्थिरता। स्थिरता यहाँ दरअसल अल्पकालीन लक्ष्य है। ये तत्कालीन राहत के बारे में है कि हम बाढ़ या अत्यधिक सूखे की स्थिति में मूल्य वृद्धि के दौरान तुरंत राहत किस तरह दे पाते हैं। हालाँकि हमारी नवीनतम रिपोर्ट में विश्व खाद्य सुरक्षा कमेटी के विशेषज्ञों के उच्च स्तरीय पैनल ने तर्क दिया कि ये परिभाषा दो अन्य आयामों पर भी जोर देती है। ये हैं एजेंसी और निरंतरता। यहाँ एजेंसी का मतलब है लोगों की ये निर्णय लेने और उस पर अमल करने की क्षमता कि वे कौन सी फसल उगाएँगे, वे इसे कैसे उगाएँगे, इसका प्रसंस्करण कैसे किया जाएगा, इसे कहाँ इकट्ठा किया जाएगा और वे इसे कैसे खाना चाहते हैं इत्यादि। ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये सांस्कृतिक प्राथमिकताओं की बात है। ये लोगों से उनकी प्राथमिकताओं को जानने की बात है। इसके बारे में हमने सहभागिता के विषय के अंतर्गत बात की। ये लोगों से ये जानने की बात है कि वे क्या चाहते हैं, वे किस तरह का खाना खाना चाहते हैं। ये इस प्रक्रिया को अपनाने की बात है। ये केवल भौतिक संसाधनों की सुलभता की बात नहीं है, बल्कि ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण अवधारणा है। इसके बारे में हम इस ब्लॉक में आगे बात करेंगे।
जब हम जेंडर की और सशक्तिकरण की बात करेंगे। सशक्तिकरण का अर्थ है क्षमता, यानी अपनी व्यक्तिगत पसंद के हिसाब से निर्णय लेने की क्षमता। हालाँकि यहाँ इन चीज़ों से जुड़ी नीति को प्रभावित करने और ज़रूरी नीतियाँ बनाए जाने में भागीदारी करने की क्षमता भी उतनी ही महत्वपूर्ण है। निरंतरता यहाँ दीर्घकालिक है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा, हम ये कैसे सुनिश्चित करें कि हम अपने जल संसाधनों का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। हम बहुत अधिक रसायन, उर्वरक, कीटनाशक आदि डालकर अपनी मिट्टी को खराब नहीं कर रहे हैं। हम एक ऐसा संतुलन कैसे बनाए रखें कि हम फसलों की किस्मों को लुप्त न होने दें। भारत में हमारे पास चावल की सैकड़ों किस्में थीं, लेकिन अब शायद आठ या दस किस्में ही बची हैं, जिनकी बड़े पैमाने पर खेती की जाती है। अगर उन बाकी किस्मों को संरक्षित नहीं किया गया, अगर उन्हें उगाया नहीं गया, तो हम पौधों की उन किस्मों की विशेषताओं को खो देंगे। अब बात करते हैं कि खाद्य प्रणाली क्या होती है। एक खाद्य प्रणाली में सभी चीजें शामिल होती हैं। पर्यावरण, लोग, कौन सा कच्चा माल इस्तेमाल किया जा रहा है, प्रक्रियाएँ क्या हैं, बुनियादी ढांचा कैसा है, संस्थान कौन से हैं, उत्पादन, प्रसंस्करण और वितरण से संबंधित सभी गतिविधियाँ भी इसमें शामिल हैं। कहने का मतलब है, फसल उगाने से लेकर भोजन के मेज पर पहुँचने और भोजन की खपत होने तक सभी चरणों में शामिल लोगों, संसाधनों और संस्थाओं को खाद्य प्रणाली में शामिल किया जाता है। और इसके परिणाम क्या हैं? हमारा स्वास्थ्य, हमारी सेहत और पर्यावरण इनसे कैसे प्रभावित होता है? ये मेरे पूर्वी भारत में आदिवासी समुदायों के साथ काम करने के दौरान ली गई तस्वीरें हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, इन तस्वीरों में खेती की जा रही है। महिलाएँ धान उगा रही हैं, फिर कुछ वनों में पाए जाने वाले खाद्य पदार्थ इकट्ठा कर रही हैं। वे स्थानीय बाजारों में बिक्री और खरीद दोनों कर रही हैं। इस तरह इनके खाने में कई तरह की चीजें शामिल हैं। हालाँकि इन खाद्य पदार्थों को पिछड़ा और जंगली समझा जाता है और उन्हें बढ़ावा नहीं दिया जाता। प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थ जिनके पोषक तत्व नष्ट हो जाएँगे, उन्हें अब हर गाँव की हर दुकान में प्रोत्साहित किया जा रहा है। इनमें बड़े पैमाने पर Coca Cola, Fanta, Maggi noodles, chips आदि बेचे जा रहे हैं, जो भोजन का स्वस्थ विकल्प नहीं है। इस संदर्भ में, विशेष रूप से आदिवासी लोगों के संदर्भ में, हमें ये पहचानने की आवश्यकता है कि उनके पारंपरिक खाद्य पदार्थों और उनकी कृषि पद्धतियों के बीच एक घनिष्ठ संबंध है। वे मिट्टी और जल संसाधनों का ज्यादा दोहन नहीं करते। भले ही उत्पादन थोड़ा कम हो, उनके विभिन्न संसाधनों के प्रतीकात्मक अर्थ और मूल्य काफी अलग हैं।
आप जानते हैं कि कई आदिवासी क्षेत्रों में पवित्र जंगल होते हैं, जहाँ वे पौधों की विविधता को संरक्षित करते हैं। वे इनमें से कई प्राकृतिक चीज़ों को अपने देवताओं के रूप में भी पूजते हैं, क्योंकि इन्हीं से वास्तव में उन्हें निरंतरता या जीविका मिलती है, उन्हें भोजन मिलता है। इसलिए प्रकृति के साथ उनका एक आध्यात्मिक लगाव भी होता है। लेकिन ये प्रणालियाँ भी आधुनिकीकरण और शहरीकरण जैसी समस्याओं का सामना कर रही हैं। तो मैं कहना चाहती हूँ, हमारे उच्च स्तरीय विशेषज्ञों का मानना है कि इन खाद्य प्रणालियों में विविधता होती है। इन्हें वे पारंपरिक, मिश्रित और आधुनिक प्रणालियों के रूप में वर्गित करते हैं। ये अब अलग प्रणालियाँ नहीं रह गई हैं। इनमें बहुत अंतर नहीं बचा है। इन्होंने एक दूसरे की विशेषताओं को अपनाया है, एक दूसरे को प्रभावित किया है। लेकिन आमतौर पर अगर हम अधिक पारंपरिक प्रणालियों की बात करें तो वे आज भी अपनी कुछ अलग विशेषताएँ रखती हैं। वे मुख्य रूप से आदिवासी प्रणालियाँ हैं या छोटी जोत के किसान हैं। उनका बुनियादी ढांचा बहुत विकसित नहीं होता, उनके पास प्रसंस्करण की सुविधा नहीं होती, उनके पास बहुत कम जानकारी होती है और कोल्ड स्टोरेज जैसी कोई भंडारण सुविधा भी नहीं होती। मिश्रित प्रणाली में दोनों चीजें होती हैं। इसमें कुछ पैकेज्ड भोजन शामिल होता है। इनके पास सुलभता कुछ बेहतर होती है, लेकिन इसमें फल, सब्जी और डेयरी जैसे खराब होने वाले खाद्य पदार्थ शामिल नहीं होते। इन प्रणालियों में ब्रांडिंग और विज्ञापन की अपनी भूमिका होती है। आधुनिक प्रणाली की बात करें तो ये वास्तव में वैश्विक उत्पादन से जुड़ी है, इसलिए यहाँ भोजन हर समय उपलब्ध होता है और अक्सर सस्ता और सुविधाजनक होता है। हालाँकि जैसा मैंने कहा कि ये स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता। अगर आप बाजार से खरीदें तो आलू के चिप्स या मैगी नूडल्स जैसी चीज़ें मोटे अनाज जैसे कई स्वास्थ्यवर्धक विकल्पों की तुलना में बहुत सस्ती हैं। लेकिन सुपरमार्केट में भोजन की खुदरा बिक्री बढ़ रही है और इस प्रकार के खाद्य पदार्थों को खरीदने वालों की आर्थिक स्थिति में एक बड़ा अंतर है। अमीर लोग कम आय वाले लोगों की तुलना में कई बेहतर उच्च गुणवत्ता वाले खाद्य पदार्थों का उपयोग कर सकते हैं, जबकि कम आय वाले लोग सस्ते भोजन खरीदते हैं जो अक्सर स्वास्थ्य के लिए सही नहीं होते। मल्टीमीडिया चैनलों आदि के माध्यम से इस तरह के खाने का बड़े पैमाने पर प्रचार होता है। हालाँकि हमें मानना होगा कि सुपरमार्केट के पास भंडारण की बेहतर सुविधा होती है। मैं आपको पारंपरिक खाद्य प्रणालियों का एक उदाहरण देना चाहती हूँ। जैसा कि मैंने कहा, वे प्रकृति के साथ बहुत अधिक सामंजस्य रखती हैं और वे काफ़ी विविध हैं। अगर भारत के आंकड़ों को देखें तो हमें और भी चीज़ें पता चलती हैं।
अगर हम स्टंटिंग यानी ज़िले के हिसाब से पाँच साल से कम उम्र के बच्चों में वज़न और लंबाई का अनुपात देखें तो पता चलेगा कि मध्य भारत के कई आदिवासी क्षेत्र हैं जो जैव विविध क्षेत्रों में रहते हैं, लेकिन उनके यहाँ बड़े पैमाने पर स्टंटिंग पाई जाती है। अगर हम बौनेपन की दर को देखें, यानी उम्र के हिसाब से लंबाई का आकलन करें तो पाएँगे कि देश के कई हिस्सों में अनुसूचित जनजातियों की स्थिति बहुत खराब है। इनमें संथाल परगना ज़िले का दुमका भी शामिल है, जहाँ मैंने बहुत काम किया है। ये कई मायनों में परेशान करने वाली बात है, क्योंकि ये परिवार ग्रामीण कृषक परिवारों से ताल्लुक रखने के बावजूद भी अपने बच्चों को सही पोषण नहीं दे पा रहे हैं। तो अब मैं उन विभिन्न कारकों की बात करती हूँ जो इन खाद्य प्रणालियों में बदलाव ला रहे हैं। ये कारक काफ़ी जटिल हैं, लेकिन वे आपस में जुड़े हुए हैं और लगातार बदलते जा रहे हैं। मैं पहले ही इनमें से कुछ कारकों का उल्लेख कर चुकी हूँ। इनमें कुछ जैव भौतिकीय और पर्यावरणीय कारक हैं, जैसे कि जलवायु परिवर्तन, प्राकृतिक संसाधनों का नष्ट होना, नई बीमारियों और कीटों का पनपना। जैसे पिछले दो वर्षों में हम सभी ने देखा कि कैसे कोविड 19 ने एक महामारी का रूप लिया। ये कारक खाद्य प्रणालियों को बदल देते हैं। मैंने कुछ उदाहरण दिए हैं, जैसे लॉकडाउन के कारण खाद्य पदार्थों को ग्रामीण क्षेत्रों से शहरी क्षेत्रों में नहीं पहुँचाया जा सका। भारत सरकार ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से गेहूँ और चावल उपलब्ध कराए, लेकिन ये दुर्भाग्य की बात है कि इसमें हमारे आहार के अन्य महत्वपूर्ण हिस्सों जैसे कि सब्जियाँ, फल, अंडे और अन्य चीज़ों को शामिल नहीं किया गया। तकनीक की बात करें तो जैसा कि मैंने कहा, विशेष रूप से कटाई के बाद तकनीक का इस्तेमाल काफ़ी सीमित है। हालाँकि हरित क्रांति के बाद बढ़ी समस्याओं में बदलाव के अच्छे संकेत देखने को मिल रहे हैं। मुझे लगता है कि हाल में कृषि पारिस्थितिकी के हिसाब से विविधता भरे फसल पैटर्न और अन्य टिकाऊ तरीकों में अधिक निवेश हुआ है। साथ ही सटीकता पर केंद्रित तकनीक और डेटा संचालित तकनीक ने कृषि प्रणाली में नई पद्धतियाँ शामिल करना शुरू कर दिया है। अर्थव्यवस्था, जैसा कि मैंने विविध खाद्य प्रणालियों के बारे में बात करते हुए बताया था, हम कृषि खाद्य आपूर्ति श्रृंखलाओं को बढ़ते देख रहे हैं, यानी बड़ी कंपनियाँ खाद्य प्रणालियों में निवेश कर रही हैं और खाद्य प्रणालियों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर रही हैं। कॉरपोरेट नियंत्रण में वृद्धि का असर छोटे पैमाने के उत्पादक पर पड़ता है।
जैसे जैसे कॉरपोरेट्स या बड़ी बड़ी कंपनियाँ आना शुरू करती हैं और वे आकर भूमि और बाजार को नियंत्रित करने लगती हैं, छोटे पैमाने के उत्पादक उनके सामने प्रतिस्पर्धा में टिक नहीं पाते, जिससे मांग के प्रकार में भी बदलाव आता है। भोजन की मांग, पशु चारे की मांग, ईंधन की मांग, इन सब तरह की मांगों पर असर देखने को मिलता है। हमने कई देशों में ऐसा होते देखा है। उदाहरण के लिए, कई देश इथोपिया जैसे अफ्रीकी देशों में जेट्रोफा जैसे जैव ईंधन उगाने के लिए बड़े पैमाने पर निवेश कर रहे हैं या जमीन खरीद रहे हैं। इसमें कुछ राजनीतिक मुद्दे भी शामिल होते हैं, जैसे स्थानीय बाजारों की खाद्य सुरक्षा के लिए सही सरकारी नीतियों का अभाव। कृषि में सार्वजनिक क्षेत्र के निवेश में गिरावट आ रही है। इस वजह से भी लोग वे चीजें नहीं उगा पाते जो वे चाहते हैं। उन्हें अपनी पसंद का खाना या बीज नहीं मिल पाते। हमें कभी-कभी सामाजिक और सांस्कृतिक कारण भी देखने को मिलते हैं। इन कारणों के बारे में इस पाठ्यक्रम में आगे बात की जाएगी, जब हम लोगों के बीच असमानताओं और महिला सशक्तिकरण में धीमी प्रगति के बारे में चर्चा करेंगे। इन सभी मुद्दों पर बात करने के साथ-साथ मैं कुछ उदाहरण भी दूँगी। अंत में जनसांख्यिकीय परिवर्तन भी खाद्य प्रणालियों पर असर डाल रहा है, जैसे कि बहुत बड़े पैमाने पर शहरीकरण हो रहा है और लोग खेती नहीं करना चाहते, इसलिए वे सुपर बाजारों पर बहुत अधिक निर्भर हो गए हैं। वे उन चीज़ों पर निर्भर हो गए हैं जो इन बाजारों में उपलब्ध है। इसी तरह युवा, वे आधुनिक दिखना चाहते हैं और जब कृषि को पिछड़े क्षेत्र के रूप में दिखाया जाता है तो वे इसे छोड़कर अन्य क्षेत्रों में जाना शुरू कर देते हैं और यही कारण है कि हम पलायन में वृद्धि देखते हैं। हमने देखा कि कोविड महामारी के कारण इनमें से कुछ युवा अपने गाँव लौटकर खेती और अपने पुराने काम फिर से करना चाहते थे। अगला स्तर ये है कि ये सभी चीज़ें हमारे भोजन और स्वास्थ्य परिणामों को विभिन्न स्तरों पर प्रभावित करती हैं। जैसा कि मैंने पहले ही कहा, उत्पादन से लेकर खेती के प्रकार तक बहुत सी चीज़ें जलवायु परिवर्तन पर और उपलब्ध संसाधनों पर निर्भर करती हैं। फिर ये भी महत्वपूर्ण है कि उत्पादन से शुरू करते हुए आपूर्ति श्रृंखला से होकर ये हमारे खाने की मेज तक कैसे पहुँचता है। इसके लिए हमारे पास भंडारण, प्रसंस्करण, पैकेजिंग, व्यापार, खुदरा दुकानें हैं, पर ये सब किसके नियंत्रण में है? आपके भोजन का वातावरण क्या है? यानी भोजन की उपलब्धता, भोजन को खरीदने की क्षमता, स्वीकार्यता, गुणवत्ता आदि। यहाँ पर सामाजिक, जनसांख्यिकीय और सांस्कृतिक कारक बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। अगर हमारे सामने बहुत कम संसाधनों वाली एक विधवा महिला है तो उसे इन सब चीज़ों को हासिल करने में कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। वो अच्छी गुणवत्ता का भोजन प्राप्त करने में कितनी सक्षम होगी? फिर सवाल है पसंद का।
इस पसंद को बहुत सारी चीज़ें प्रभावित करती हैं। जैसे आप देखते होंगे कि आजकल हमें बहुत सारे विज्ञापन और प्रचार देखने को मिलते हैं, जो हमारी पसंद को काफ़ी प्रभावित करते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में भी मुझे ऐसे बच्चे मिलते हैं जो टीवी पर मैगी नूडल्स, चाउमीन और विज्ञापन देखते हैं और फिर वे मोटे अनाज या सब्जियों या स्थानीय फलों की बजाय ऐसी चीज़ें खाना चाहते हैं जो स्वास्थ्य के लिए सही नहीं हैं। वे इन चीज़ों के लिए अपने माता-पिता पर दबाव भी डालते हैं। दरअसल इन चीज़ों को खाना आधुनिक होने की निशानी के तौर पर देखा जाता है, यानी जो लोग इसे खाते हैं उन्हें आधुनिक माना जाता है। ये सभी कारक आहार को प्रभावित कर रहे हैं, फिर चाहे आहार मात्रा की बात हो, गुणवत्ता की बात हो या आहार की विविधता की बात हो। क्या आपके खाने में वैसी चीज़ें शामिल हैं जैसी कुछ देर पहले मैंने आपको तस्वीर में दिखाई? आपकी थाली में कुछ सब्जियां, कुछ चावल, कुछ दाल है, या आप मैगी नूडल्स की एक प्लेट खा रहे हैं जिसमें विविधता नहीं है? इसके बाद सुरक्षा के मुद्दे पर आते हैं। सवाल ये है कि आपका खाना कितना सुरक्षित है। ऐसी कौन सी चीज़ है जो खाद्य प्रणाली को सतत बनाती है? यहाँ एक आरेख दिया गया है जिसमें कुछ ऐसे मुद्दे दिखाए गए हैं जिनके बारे में मैंने अभी बात की। चित्र में सबसे ऊपर कई तरह के चालक दिए गए हैं। बीच में खाद्य उत्पादक से लेकर आहार तक की पूरी श्रृंखला है जिससे अंततः पोषण और स्वास्थ्य प्रभावित होता है। तो अब आखिरी हिस्से में मैं इस बारे में बात करूँगी कि हम अपनी प्रणाली को कैसे टिकाऊ बना सकते हैं। और यहाँ मैंने शुरुआत में शिक्षार्थियों से एक सवाल पूछा था कि टिकाऊ होना या निरंतरता से हमारा क्या मतलब है। और मैं खाद्य सुरक्षा की परिभाषा पर फिर से बात करती हूँ कि खाद्य सुरक्षा के ये छह आयाम हैं। क्या हमारी खाद्य प्रणाली उत्पादक हो सकती है, भोजन उपलब्ध करा सकती है? क्या ये न्याय संगत और समावेशी हो सकती है, भोजन को सभी के लिए सुलभ बना सकती है? क्या ये स्वास्थ्यवर्धक और पौष्टिक हो सकती है, भोजन के पाचन के लिए सही है? क्या ये भविष्य के और संकटों को सहन कर सकती है, स्थिर है? क्या ये लोगों को सशक्त बनाती है और उनके सम्मान यानी एजेंसी को बढ़ावा देती है? क्या ये हमारे पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाती? अगर इसका पुनः उत्पादन होता है तो हम इसे टिकाऊ मान सकते हैं। अगर हम इन छह परिणामों को प्राप्त कर लेते हैं तो हम कह सकते हैं कि हमारी खाद्य प्रणाली सतत है। अब मैं आपको इन छह आयामों में से हर एक के कुछ उदाहरण दूँगी और इन उदाहरणों को ऐसी चुनौतियों से जोड़ने की कोशिश करूँगी जो ये अलग-अलग चालक पेश करते हैं।
जैसा कि मैंने बताया कि अगले कुछ व्याख्यानों में आपको इनमें से कुछ बिंदुओं जैसे उपलब्धता, सुलभता आदि के बारे में और अधिक जानकारी दी जाएगी। यहाँ मैं आपको उन चीज़ों के कुछ छोटे-छोटे उदाहरण देती हूँ जिन पर हमने अभी चर्चा की है। यहाँ मैं इस स्लाइड में बताऊँगी कि खाद्य सुरक्षा के पहले आयाम अर्थात उपलब्धता पर किन चीज़ों का प्रभाव पड़ता है। यदि आप देखें तो परंपरागत रूप से महिलाएँ खराब होने वाली कई वस्तुओं को सुखाती हैं और बरसात के मौसम के लिए इन्हें बचा कर रखती हैं। हालाँकि अब उनके पास ऐसा करने के लिए बहुत कम समय है और भंडारण के लिए भी बहुत कम सुविधाएँ हैं। पूर्वी भारत और पश्चिमी भारत और महाराष्ट्र में काम करते हुए मैंने पाया कि जो नए शौचालय बनाए जा रहे थे, वे कंक्रीट के बने थे और कुछ आदिवासी क्षेत्रों में ये कंक्रीट की एकमात्र संरचना है। वे परिवार इन शौचालयों को अपनी उपज के भंडारण के लिए एकमात्र सूखी जगह के रूप में उपयोग कर रहे हैं। इसके अलावा दूसरी बात यह भी है कि पानी के बिना वे वास्तव में उन्हें शौचालय के रूप में उपयोग नहीं कर सकते। ये एक समस्या है कि उनके पास भंडारण की सुविधा नहीं है, उनके पास कटाई के बाद के फसल के प्रबंधन की सुविधा नहीं है। इससे उपज का नुकसान होता है। साथ ही महिलाओं के पास संसाधनों का अधिकार नहीं है। महिला किसानों के लिए कोई समर्थन नहीं है। एक बार मैं यूपी के बनारस जिले में काम कर रही थी, जहाँ बहुत सारे पुरुष अब कंपनियों और कारखानों में काम करने के लिए सूरत, गुजरात चले जाते हैं। उनकी महिलाएँ वास्तव में खेती कर रही हैं, लेकिन उनके पास बैंक खाते नहीं हैं, उन्हें कर्ज नहीं मिल पाता, इसलिए वे श्रमिकों को काम पर नहीं रख पाती। ऐसे में पुरुषों ने अपनी पत्नियों के पास अपने एटीएम कार्ड छोड़ना शुरू किया, ताकि जब उन्हें श्रमिक लगाने या बाकी ज़रूरी चीज़ें खरीदने की ज़रूरत हो तो वे एटीएम जा सकें और वहाँ से नकदी निकाल कर इन कामों के लिए भुगतान कर सकें। सरकार ने अभी भी इन महिलाओं को किसान के रूप में मान्यता नहीं दी है और न ही उन्हें अधिकार दिए हैं। सरकार कृषि में सार्वजनिक क्षेत्र में निवेश को भी कम कर रही है। हालाँकि हमारे पास अच्छे उदाहरण भी हैं, जैसे कि आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में समुदाय आधारित प्राकृतिक कृषि प्रणाली के तहत कृषि स्नातकों की भर्ती की जा रही है और उन्हें समुदायों के साथ बातचीत करने और खेती के अधिक लचीले तरीके विकसित करने के लिए समुदायों के साथ काम करने भेजा जा रहा है। ये लोग समुदायों को सिखा सकते हैं और उनसे बहुत कुछ सीख भी सकते हैं।
उपलब्धता के संदर्भ में जैसा कि मैंने बताया था, ये एक बहुत ही गरीब विधवा महिला की तस्वीर है, जो ग्रामीण तमिलनाडु में एक बंदरगाह के पास मछली के बचे हुए हिस्से बेच रही है। यहाँ हम देखते हैं कि क्या-क्या कारक मौजूद हैं। वो एक विधवा है तो उसकी सामाजिक पहचान अलग है, उसकी आय ज़्यादा नहीं है। भले ही वो इन मछलियों को बेच रही है, वो इतना भी नहीं कमा पाती कि अच्छा भोजन खरीद सके। इस मछली को सुरक्षित रखने के लिए उसके पास कोई बुनियादी ढांचा नहीं है। इसलिए गरीबी और अकाल पर अमर्त्य सेन ने पाया था कि भुखमरी की समस्या राष्ट्रीय स्तर पर उत्पादन या उपलब्धता के कारण नहीं, बल्कि असमान वितरण के कारण होती है। गरीब और हाशिए के समूहों के पास भोजन और संसाधनों की उपलब्धता नहीं थी। भोजन की उपलब्धता के लिहाज से जेंडर एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है। हमने कोविड महामारी के दौरान भी पाया कि जब आय में कमी आई तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली के कारण लोगों को चावल और गेहूँ मिल रहा था, लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि वे फल या सब्जियाँ या मांस या अंडे खरीदने में सक्षम नहीं थे, इसलिए उनका आहार वास्तव में संतुलित नहीं था। अब तीसरे कारक यानी उपयोगिता की बात करते हैं। हम जो पाते हैं कि लोग अपना पेट तो भर रहे हैं, लेकिन वे विविध आहार नहीं ले रहे हैं और इससे छिपी हुई भुखमरी की स्थिति पैदा हो रही है, क्योंकि उनमें vitamin A, vitamin C, iron, zinc आदि सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी हो रही है। इससे कई प्रकार की समस्याएँ पैदा हो जाती हैं, जैसे एनीमिया, जोड़ों का दर्द, रतौंधी। तो खाद्य टोकरी के अलावा अन्य पर्यावरणीय कारक उपयोगिता के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे सुरक्षित पेयजल, सुरक्षित भोजन, स्वच्छता, दस्त जैसी बीमारियों का निदान जो पोषक तत्वों के अवशोषण में बाधा डाल सकती है। इसके अलावा बहुत महत्वपूर्ण रूप से हम फिर से जेंडर के मुद्दे पर वापस आते हैं। हम देखें कि भोजन कैसे पकाया, तैयार किया और खिलाया जाता है। हम ग्रामीण क्षेत्रों में पाते हैं कि महिलाएँ इतनी व्यस्त हैं, उनकी मदद करने वाला कोई नहीं है, विशेष रूप से खेती के महीने के दौरान जब रुपाई कटाई चल रही होती है। इन दिनों उनके पास खाना पकाने और खिलाने के लिए बहुत सीमित समय होता है। इससे ये भी पता चलता है कि भोजन उपलब्ध होना एक बात है, लेकिन यदि उसे पकाया नहीं गया तो उससे पोषण बहुत कम मिलता है। तो यहाँ सामाजिक सुरक्षा कार्यक्रमों से, जैसे कि स्कूली बच्चों को भोजन, दूध, अंडे उपलब्ध कराकर बच्चों में कुपोषण की समस्याओं को दूर किया जा सकता है और उन्हें बेहतर पोषण देने में मदद मिल सकती है।
अब हम अल्पकालिक स्थिरता और दीर्घकालिक निरंतरता की बात करते हैं। मुझे लगता है कि आपदाओं और बड़ी दुर्घटनाओं के समय राहत के उपाय अल्पावधि में मदद कर सकते हैं, लेकिन हमें जलवायु परिवर्तन, जैव विविधता की हानि, प्राकृतिक संसाधनों के क्षरण, प्रवास, शहरीकरण आदि कारणों से होने वाली दीर्घकालिक समस्याओं का समाधान करने की भी आवश्यकता है। अगर अनिश्चित आजीविका भी एक समस्या है तो इन आजीविकाओं को और अधिक टिकाऊ बनाने में कैसे मदद की जा सकती है? इस अध्याय में हम उन विभिन्न बिंदुओं पर बात करेंगे जो स्थायी आजीविका में योगदान करते हैं। हम अपनी निर्यात आयात नीतियों, कर प्रणाली और मूल्य निर्धारण आदि से जुड़ी नीतियों में कैसे बदलाव करें कि पोषक आहार को अधिक स्थिर और अधिक टिकाऊ बनाया जा सके। और अंतिम बिंदु एजेंसी के बारे में है। जैसा कि मैंने बताया कि ऐतिहासिक रूप से वंचित समूहों में से कुछ समूह, चाहे वे आदिवासी समुदाय हों, चाहे महिलाएँ हों, चाहे वे मछुआरे हों या शहरी क्षेत्रों में हाशिए पर रहने वाले अन्य गरीब लोग, इन सभी के पास खाद्य सुरक्षा और खाद्य प्रणाली के संबंध में आमतौर पर एजेंसी की कमी होती है। इन्हें अक्सर अन्य नागरिकों के अनुपात में न्याय संगत खाद्य सुरक्षा नहीं मिलती। दूसरी ओर बड़ी कंपनियाँ दूसरी ओर बड़ी कंपनियों जैसी ताकतें लगातार अब हमारी खाद्य प्रणाली को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रही हैं। हमें इस पर काम करना होगा। हमारे पास इसके काफ़ी उदाहरण हैं, चाहे वो पंजाब हो जहाँ केएफसी टमाटर की अनुबंध खेती कर रही हो, या रिलायंस फ्रेश जैसी कई खुदरा क्षेत्र की कंपनियाँ जो बड़े पैमाने पर बहुत सारी सब्जियाँ खरीद रही हैं। साफ तौर पर कॉरपोरेट नियंत्रण बढ़ता जा रहा है। मैंने पूर्वी भारत में काम करते हुए ये भी देखा था, वहाँ ज़मीन और संसाधनों के इस्तेमाल का मुद्दा था। वहाँ कई पेपर कंपनियाँ उन पहाड़ी क्षेत्रों पर यूकेलिप्टस की खेती को प्रोत्साहित कर रही थीं, जहाँ पहले महिलाएँ बाजरा या चना या अन्य दालों की खेती किया करती थीं। यहाँ इन असमानताओं में से कुछ को चुनौती दी जा सकती है और उनके खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए सामूहिक प्रयासों और समूहों की एक महत्वपूर्ण भूमिका बनती है। हालाँकि हमें ऐसे प्रयासों के लिए वैध संस्थानों की स्थापना करने की ज़रूरत है। अमूल डेयरी का सहकारी व्यवसाय छोटे उत्पादकों, विशेषकर महिलाओं द्वारा इन असमानताओं को दूर करने के प्रयास का एक अच्छा उदाहरण है। उच्च स्तरीय पैनल की रिपोर्ट में हमने देखा कि अगर हम 2030 तक एक सतत खाद्य प्रणाली की ओर बढ़ना चाहते हैं तो चार प्रमुख नीतिगत बदलाव होने चाहिए।
ये बदलाव इसलिए भी ज़रूरी हैं क्योंकि 2030 Satat Vikas ke liye लक्षित वर्ष है। हम इसे केवल खाद्य या कृषि के एक अलग मुद्दे के रूप में नहीं देख सकते। हमें इसे स्वास्थ्य, कर प्रणाली, व्यापार, आर्थिक नीतियों जैसी अन्य प्रणालियों से जोड़कर देखना होगा। ये बहुत ज़रूरी है। दूसरा, हमें न इसे सिर्फ भूख से जोड़कर देखना चाहिए। हम ऊर्जा के लिए चावल या गेहूँ या अनाज उपलब्ध करा रहे हैं, बल्कि विटामिन, खनिज और सूक्ष्म पोषक तत्वों सहित सभी प्रकार के कुपोषण पर भी ध्यान देना चाहिए जो अन्य विविध खाद्य उत्पादों से मिलते हैं। यदि हम इस लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें खाद्य प्रणाली को पूरी तरह से बदलना होगा। और ऐसा करने के लिए जब हमारी कुछ समझ अधिक वैश्विक हो गई है तो हमें वास्तव में ऐसे समाधान खोजने होंगे जो संदर्भ के हिसाब से उपयुक्त हों। ऐसा इसलिए है क्योंकि जैसा मैंने कहा, पर्यावरण, अर्थव्यवस्था, लोग, संस्कृति, ये सभी अलग-अलग संदर्भों में अलग-अलग होते हैं। इसलिए हम सभी के लिए एक समाधान नहीं खोज सकते। और सहभागी तरीकों और रचनात्मक संचार के बारे में अपने अध्ययन पर वापस लौटते हुए मैं कहूँगी, हमें वास्तव में ये पता लगाने की ज़रूरत है कि स्थानीय ज़रूरतें और प्राथमिकताएँ क्या हैं और हमें उसी हिसाब से समाधान खोजने की ज़रूरत है। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि हम स्पष्ट रूप से Satat Vikas लक्ष्यों को पूरा करने की दिशा में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। विशेष रूप से जीरो हंगर, खाद्य और पोषण सुरक्षा से संबंधित Satat Vikas लक्ष्यों में हम काफ़ी पीछे हैं। इसलिए हमें लोगों को इस सब के केंद्र में रखकर सोचने की ज़रूरत है। उन्हें क्या चाहिए? गरीब लोगों को क्या चाहिए? उनकी प्राथमिकताएँ क्या हैं? खाद्य प्रणालियों के विभिन्न चालक उन्हें कैसे प्रभावित कर रहे हैं? और हम वास्तव में इन चालकों के असर को सही नतीजे तक पहुँचने में कैसे मदद कर सकते हैं? इस शोध और प्रलेखन के लिए एक समावेशी, लोक पर केंद्रित दृष्टिकोण का उपयोग करना बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा हमें सतत खाद्य सुरक्षा के लिए लोगों को केंद्र में रखना होगा और ये सुनिश्चित करना होगा कि हम खाद्य सुरक्षा के सभी छह आयामों का भी ध्यान रख रहे हैं। विशेष रूप से लोगों के सम्मान को बढ़ाने और उन्हें सशक्त बनाने के लिए नीतियों को संदर्भ के हिसाब से उपयुक्त बनाने की ज़रूरत है। अगर हमें 2030 तक इस गंभीर समस्या का समाधान खोजना है तो हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि हम वास्तव में ज़मीनी स्तर पर स्थित लोगों की आवाज़ सुन रहे हैं। हमें देखना होगा कि कौन-कौन से संसाधन उपलब्ध हैं और क्या हम ऐसी नीतियाँ बना रहे हैं जो वास्तव में लोगों को सक्षम बनाती हैं। हमें लोगों पर हुक्म चलाने की बजाय लोगों को सक्षम करना होगा, उनकी मदद करनी होगी। खाद्य और पोषण सुरक्षा के हमारे लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए ये बहुत ज़रूरी सिद्धांत है।
तो धन्यवाद शिक्षार्थियों। मुझे आशा है कि आपको इस सत्र से महत्वपूर्ण जानकारी मिली होगी। इस कड़ी में दो और व्याख्यान होंगे जिनमें विस्तार से चर्चा की जाएगी। यदि आपका कोई प्रश्न या कोई टिप्पणी है तो कृपया चर्चा मंच के माध्यम से उन्हें हम तक पहुंचाएँ। हमें इस चर्चा को आगे बढ़ाने में बहुत खुशी होगी। आप सबका एक बार फिर से धन्यवाद।